डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, वैज्ञानिकों ने खोजा जीवों में मौजूद प्राकृतिक Gene Editing Tool. हाल ही में शोधकर्ताओं ने एक शक्तिशाली उपकरण की खोज की जो एक Jumping Gene है। यह असंबद्ध DNA के टुकड़ों के बीच एक पुल के रूप में कार्य करता है और मनुष्यों में स्वाभाविक रूप से मौजूद होता है। वैज्ञानिकों के अनुसार यह सभी जीवों में प्राकृतिक रूप से विद्यमान Gene Editing Tool है। इसका उपयोग बड़े पैमाने पर जीन को एडिट करने के लिए किया जा सकता है। बता दें कि भविष्य में इससे बीमारियों के लिए अधिक उन्नत Gene Editing चिकित्सा और उपचार की उम्मीद है। चलिए अब जानते हैं Gene Editing Tool विधि के बारे में। यह अगली पीढ़ी की जीनोमिक डिजाइन विधि है। इसे ब्रिज रिकॉम्बिनेज मैकेनिज्म कहा जाता है। यह स्वाभाविक रूप से मौजूद होती है। इसका उपयोग DNA को प्रोग्राम और एडिट करने के लिए किया जा सकता है। यह मोबाइल जेनेटिक तत्वों या Jumping Gene का उपयोग करता है। चलिए अब जानते हैं Jumping Gene के बारे में। इन्हें ट्रांसपोसॉन के नाम से भी जाना जाता है। यह DNA के न्यूनतम खंड होते हैं। इनमें रिकॉम्बिनेज एंजाइम होता है। यह जीनोम में खुद को काटते और चिपकाते हैं। यह जीवन के सभी रूपों में मौजूद होते हैं। इनमें DNA डबल स्ट्रैंड ब्रेक के बिना सीधे सम्मिलित होने या एकीकृत होने के लिए सभी आवश्यक रासायनिक गुण मौजूद होते हैं। इसे एक गाइड के साथ प्रभावी ढंग से प्रोग्राम किया जा सकता है। यह जीनोम में उपयोगकर्ता निर्धारित स्थानों में अविश्वसनीय परिशुद्धता के साथ स्वयं को सम्मिलित कर सकता है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Gene Editing Tool विधि के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस विधि को ट्रांसपोसॉन के नाम से भी जाना जाता है। दो, इसका उपयोग DNA को प्रोग्राम और एडिट करने में किया जा सकता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।